इस वक्त एक ब्रेकिंग न्यूस आ रही है रूस के शहर बेलगरत के वो आपको बता दे जहां अचानक से ही धमाके की वज़त से देहशत मच गई है जानकारी के मुताबिक बेलगरत में एक ड्रोन में इस दोरदार धमाका हुआ जिसकी चपेट में आने से दो लोग जखनी हो गए इसके लावा इस विस्टोर्ट की वज़स से वहां मौजूद नहीं कारों को भी नुकसान पहुचा बेलगरत की गवर्णर ने आशंका जाहिर की है कि यूकरेन का ड्रोन हो सकता है और जिसके हवा में फटने से बेलगरत शहर में जबरदस हड़कंप बच गया रूस का आरोप यह है कि यूकरेन ने उसके इलाके में घुस्ट पैट के रादे से ये ड्रोन भेज़ा था जो हवा में ही धमाके के साथ बरबाद कर दिया गया दावा इस बात का भी किया गया कि ये ड्रोन भेज़गरत के आसमान में मंडराता हुआ अचानक से ही सड़क पर जा किरा जिससे वहां एक दोरदार धमाका हुआ और काले धुए का गुबार चा गया बेलगरत की गवर्नर के मताबिक इस हमले में किसी की जान नहीं गई लेकिन दो लोग बुरी तरीके से जखमी हो गए इसके लावा जहां ये धमाका हुआ वहां मौझूद कई कारों को जबरदस दुक्सान पहुँचा वहां से आई वीडियो में अचानक हुए धमाके के बाद कार में लगे सारेंट बचते हुए सुनाई दिये अलगी अब तक ये पता नहीं लगाया जा सका कि शेहर के बीचों बीच फटे इस ड्रोन को किस ने भेजा और ये किस वक्सस से बेलगरत की सीमा में हुसा था यॉरोपीय देश मॉल्दोवा में जारी यॉरोपीय देशों की बैठा की दुरान यॉक्रेन के राश्ट्रपती जेलिंस्की नेटो पर ही भड़क गए कि वो यॉक्रेन को इस संग्ठन का सदस्ते बनाएगा या फिर नहीं ताकि यॉक्रेन जंग में रूस से लड़ने के लिए अपनी आगे की तयारी उससे हिसाब से कर सके यॉरोपिय देश मौल्दोवा में मौझूद यॉरोप के 40 देशों के राश्ट्रिय ध्यक्षों के सामने जेलिंस्की ने नेटो से यॉक्रेन की सदस्ता पर जल्द फैसला लेने की अपील की इसके अलावा उन्होंने ये आरोप भी लगाया कि एयू यानि के यॉरोपियन यूनियन ने भी उन्हें अब तक संग्ठन में शामिल करने पर कोई पैसला नहीं लिया जबकि यॉक्रेन ने जंग की शुरुआत में ही एयू में शामिल होने की अर्जी दे दी थी कि हवाई हमलों का डर सता रहा है क्योंकि दो दिन पहले मॉस्को पर सबसे बड़ा ड्रोन अटैक हुआ था जिसने रूस में खलबली मचा दी यही नहीं यूक्रेन ने रूस के बेलगरत में भी भारी गोला बारी की रूस के मीडिया ने दावा किया कि पूर्वी उक्रेन पर कबजे के लिए पुतिन की सेना ने नई रणनीति तयार किये जिसके तहद रूस ने यूक्रेन की सेना पर कहड़ाने के लिए पूर्वी उक्रेन के कई लाकों में बारूदी सुरंगों का जाल बिछा दिया ताकि जंग के मैदान में जलिंस्की की फॉज को चारों खाने चित किया जा सके बश्चिमी मीडिया का दावा है कि पिछले कई महीनों से रूस की सेना पूरवी यूकरेन के डौनबास इलाके पर कबजे के लिए जंग लड़ रही है और इस वक्त एक ब्रेकिंग न्यूज रूस से जो मिल रही है वो आपको बता दे रूस के करस इलाके में यूकरेन ने जोरदार जोन आटैक किया है रूस का दावाः ये है कि उसने यूकरेन के ड्रोन हमले को नाकाम कर दिया है रूस के मताबिक उसने इस दोरान यूक्रेन की तरफ से भेजे गए, कई ड्रोन तबाह भी कर दिये बताया ये भी जा रहा है कि ये हमला रात के वक्त हुआ रूस का आरोप है कि यूक्रेन ने उसके इलाके में तबाही मचाने के लिए एक साथ कई ड्रोन भेजे थे जिन्हें उसने आस्मान में ही बरबात कर दिया विज रूस ने पश्चिमी देशों पर यूक्रेन में नसनहार करवाने का आरोप लगाया पश्चिमी देशों पर ये बड़ा आरोप रूस के विदेश मंतरी ने लगाया जिन्होंने क्राइमिया और रूस के कबजे वाले युक्रेन के इलाकों पर हो रहे हमलों का जिक्र किया और पश्चिमी देशों पर बरस पड़े एक दिन पहले ही युक्रेन के लुहांस्क में बड़ा हमला हुआ था यही नहीं रूस के कब्देवाले युक्रेन के जापुरिजिया, खैरसौन और डनेस्ट पर भी लगातार हमले हो रहे हैं रूस के विदेश मंत्री ने इनी हमलों का जिक्र करते हुए पश्चमी देशों पर निशाना साथा अमेरिकी न्यूस चैनल सीनन ने जावा किया कि अमेरिका के पूर राश्पती डॉनल्ड ट्रम्प ने जान बूच कर खुफिया फाइलें अपने पास रखी थी जिसकी एक आडियो रिकॉर्डिंग सामने आने के बाद ट्रम्प बुरी तरह फस गए ट्रम्प पर सीक्रेट फाइलें अपने घर ले जाने के आरोप लगे थे और सबूत के तोर पर अमेरिकी न्यूस चैनल सीनन ने डॉनल्ड ट्रम्प की एक आडियो रिकॉर्डिंग भी जारी की जिसमें ट्रम्प चुनाव हारने के बाद कई खुफिया फाइलें साथ ले जाने की बात कह रहे हैं सीनन के मताबिक आडियो में ट्रम्प ने कहा कि उन्होंने इरान पर हमले की जानकारी वाली रक्षा विभाग की फाइलें अपने पास रखी थी आला कि ट्रम्प के प्रवक्ता ने इस आडियो को जूट बताकर बाइडन सरकार पर ट्रम्प को परिशान करने का आरोप लगाया दोजार चौबीस का राज्च्पती चुनाव लड़ने की घोशना कर चुके ट्रम्प के लिए ये आडियो रिकॉर्डिंग और मुश्किले पैदा करेगी वो पहले ही रेप केस और मानहानी की मामले में कोट के चक्कर लगा रहे है और अमेरिका की वायू सेना के कारिक्टरम के दुरान राज्च्पती जो बाइडन अचानक से ही गिर पड़े वो वहाँ वायू सेना के कारिक्टरम के दुरान सेनिको को सर्टिपिकेट बाट रहे थे और जैसे ही वो मुड़कर अपने कुर्सी पर बैठने के लिए उसकी तरफ बढ़े, उनका बैलन्स बिगड गया और वो जमीन पर गिर पड़े हलाकि उनके गिरते ही फॉरण उनके सुरक्षा कर्मियों ने उन्हें सहारा दिया और कुर्सी तक ले गए बाइडन के साथ हुए इस हादिसे के बाद पूरू राश्रपती डॉनल्ड ट्रम्प ने भी चिंता जाहिर की अमेरीकी राश्रपती बाइडन के साथ यहादसा वायु सेना के एक कारिक्षम के दुरान हुआ हलाकि गनिमत रही कि उन्हें ज़्रान ज़्यादर चोट नहीं आई स्वीडन के नेटो सदस्से बनने की राह में तुर्की ने एक बार फिर अडंगा लगा दिया नौर्वेगी राश्धानी उसलों में होने वाली नेटो की बैठक में तुर्की के विदेश मंतरी ने जाने से मना कर दिया जिसके बाद तुर्की और स्वीडन का विवाद खुल कर सब के सामने आ गया क्योंकि कुर्द लडाकों की वज़े से तुर्की स्वीडन पर भढ़का हुआ है तुर्की का आरोप है कि स्वीडन कुर्द लडाकों को फलने फुलने का अपना देश में पूरा मौका देता है और यही कुर्द लडाके तुर्की पर आए दिन हमला करते हैं एक दिन पहले तो कुर्द रडाकों ने एर्दोवान के विरोध में स्वीडन की राजधानी स्टॉक होम में जंडे भेराय थे जिसके बाद तुर्की ने स्वीडन से उन लोगों पर सक्त कारवाई करने को का था लेकिन अब तक वो कारवाई नहीं हुई जिसकी वज़े से तुर्की ने नेटो की एहम बैठक में शामिल होने से मना कर दिया इस बैठक में स्वीडन के नेटो सदस्ट से बनने पर फैसला होना है और ऐसा करके कैनडा दुनिया का पहला देज बन जाएगा जो हर सिगरेट पर सेहत से जुड़ी चेतावनी चापेगा कनाडा के स्वास्त बेभाग ने सिगरेट बनाने वाली कंपनियों को इसके नर्देश जादी कर दिये हैं वहां के स्वास्त अधिकारियों का मानना है कि हर सिगरेट पर चपी चेतावनी पर लोगों का ध्यान ज्यादा जाएगा नए नियम के जरिये 2035 तक कैनडा में तंबाकू की खपत को पांच वतिशक तक कम करने का लक्ष है उत्तराखंड के पितौरागट जिले में पहाडी का एक हिस्सा खिसक गया मिट्टी और पत्थर के बड़े बड़े टुकड़े सड़क पर आ गया जिसकी वज़े से आवाज आई ठप होगी पहाड के सकने की घटना को वहाँ मौजूद कुछ लोगों ने अपने मुबाइल कैमले में रिकॉर्ड कर लिया जिसमें पहाडी का एक बड़ा हिस्सा भरबरा कर नीचे गिरता दिखा पहाड से मिट्टी और पत्थर गिरने की वज़े से वहाँ एक बड़े इलाके में धूल का गोबार छा गया ऐसा लगा मानों धूल का बवंडर आ गया हो पहाडी का हिस्सा गिरने से लिपुल एक तवागाट सड़क पर करीब 100 मीटर का हिस्सा बंद हो गया पहाडी का हिस्सा जहां गिरा वो धार्चुला से लगबग 45 किलो मीटर उपर गुंजी की तरफ है सड़क पर मलबा आने की वज़े से धारचुला और गुंजी में लगभग 300 लोग फस गए अलकि थोड़ी देर बाद ही प्रशासन की टीम ने मिट्टी हटाने वाली मशीन से मलबा हटाने का काम शुरू कर दिया बताया कि सड़क खुलने में कमस कम दो दिन का समय लग सकता है और चीन में बवंडर का कहर देखने को मिला बवंडर ने चीन के लियोनिंग फ्रांक के ग्रामीन इलाकों में तबाही मजाई है बवंडर के वज़े से कई लोगों को परिशानी हुई दोस्तों लोगों पर इस बवंडर का असर हुआ है इमारतों को भी इस बवंडर ने नुफसान पहुँचाया कुद्रत के कहर की चपेट में आने से 13 लोग जखमी हुए है जबकि 60 से ज्यादा घरों को नुफसान पहुचा है